Hello and welcome. तो आप स्क्रीन पर देख ही रहे होंगे, आज हम बात करने वाले हैं कांग्रेस के जितने भी इंपॉर्टेंट सेशन हुए हैं उन सभी के बारे में। ठीक है, तो प्रेसिडेंट कौन रहा, किस ईयर में हुआ है या फिर क्या खास बात थी उस सेशन की। स्टार्ट करने से पहले हम सबसे पहले देखेंगे आईएनसी के बारे में, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, क्योंकि कांग्रेस के ही सेशन की बात कर रहे हैं तो सबसे पहले देख लेते हैं। आईएनसी की स्थापना हुई थी 28 दिसंबर अठारह को। इसके अध्यक्ष, I am sorry, founder कौन थे इसके? Ao Humes थे। पहले अध्यक्ष कौन थे? डब्ल्यू सी बैनर्जी थे। ठीक है, और Ao Humes इन्होंने क्योंकि इसको फाउंड किया था, स्थापना की थी और मेन रोल था इनका इसकी स्थापना में, तो पहले जनरल सेक्रेटरी भी यही थे और इन्हें फादर ऑफ कांग्रेस के नाम से भी जाना जाता है। अब बात करते हैं कहाँ पर स्थापना हुई थी। बॉम्बे में हुई थी और बॉम्बे में भी किस जगह पर? गोकुलदास तेजपाल संस्कृत यूनिवर्सिटी के अंदर। वायसराय इस समय कौन था भारत का? तो ये था डफरिन। अठारह सौ चौरासी से अठारह सौ अट्ठासी के बीच जो टाइम पीरियड है डफरिन का था और इसी दौरान आईएनसी की स्थापना हुई थी। राइट, अब कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, इंपॉर्टेंट प्रेसिडेंट हैं जो कांग्रेस के हैं, वो हम देख लेते हैं। तो पहले प्रेसिडेंट हम देख ही चुके हैं, डब्ल्यू सी बैनर्जी यानी कि व्योमेश चंद्र बैनर्जी, ये पहले अध्यक्ष थे बॉम्बे अधिवेशन में अठारह सौ पचासी में। बॉम्बे में ही आईएनसी की स्थापना हुई थी 1885 में। राइट, पहले मुस्लिम प्रेसिडेंट कौन थे? बदरुद्दीन तैयब जी। मद्रास सेशन था ये, आ, तीसरा सेशन था, 1887 में हुआ था। फिर देखते हैं पहले इंग्लिशमैन कौन थे जो आईएनसी के प्रेसिडेंट बने हैं, ये थे जॉर्ज यूले। इलाहाबाद सेशन में प्रेसिडेंट थे 1888 में, फोर्थ सेशन में। फिर बात करें यंगेस्ट पर्सन कौन थे जो प्रेसिडेंट बने आईएनसी के, ये थे अबुल कलाम आज़ाद। 1923 में ये प्रेसिडेंट बने थे at the age of 35। पहली फीमेल प्रेसिडेंट आईएनसी की थी एनी बेसेंट, 1917 के कलकत्ता अधिवेशन में इन्होंने अध्यक्षता की थी। और फिर लास्ट है हमारी पहली इंडियन फीमेल प्रेसिडेंट आईएनसी की, ये थी सरोजनी नायडू, 1925 का कानपुर अधिवेशन, इसकी अध्यक्षता इन्होंने की थी। तो अब आ जाते हैं अपने क्वेश्चंस पर। तो पहला क्वेश्चन है, कांग्रेस पार्टी की स्थापना कब हुई थी? हम देख ही चुके हैं 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी। कांग्रेस का पहला अधिवेशन किसकी अध्यक्षता में आयोजित किया गया था? तो ये भी हम देख चुके हैं, डब्ल्यू सी बैनर्जी थे अध्यक्ष कांग्रेस के पहले अधिवेशन के। अब यहाँ पर पूछा गया है कि जो पहला अधिवेशन हुआ था उसमें कितने प्रतिनिधियों ने भाग लिया था, कितने डेलीगेट्स शामिल हुए थे? तो ये थे बहत्तर सेवेंटी टू। कांग्रेस के गठन के समय भारत का वायसराय कौन था? तो इजी होगा आपके लिए क्योंकि देख ही चुके हैं, डफरिन था भारत का वायसराय कांग्रेस के गठन के समय। कांग्रेस के किस अधिवेशन में राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम पहली बार गाया गया था? तो वंदे मातरम पहली बार गाया गया था कैलकाटा सेशन ऑफ 1896 में। और इस सेशन की अध्यक्षता किसने की थी? रहीमतुल्ला एम सयानी ने। अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्रगान पहली बार किस वर्ष और किस स्थान पर गाया गया था? तो 1911 में कलकत्ता में गाया गया था पहली बार राष्ट्रगान।
और 1911 का जो अधिवेशन था उसमें प्रेसिडेंट कौन थे कांग्रेस के? ये थे पंडित बी एन धर। अब पूछा गया है कि किस अधिवेशन में कांग्रेस दो भागों में विभाजित हो गई, नरमपंथी और उग्रवादी, मॉडरेट्स एंड एक्सट्रीमिस्ट के बीच कांग्रेस का विभाजन हुआ था सूरत अधिवेशन में। और यह अधिवेशन कब हुआ था? 1907 में हुआ था। इसकी अध्यक्षता की थी रास बिहारी बोस ने। निम्नलिखित में से किसने 1909 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? तो लाहौर अधिवेशन 1909, इसकी अध्यक्षता की थी मदन मोहन मालवीय ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच प्रसिद्ध लखनऊ समझौते पर हस्ताक्षर कब किए गए थे? तो लखनऊ समझौता ये हुआ था 1916 में, ठीक है, और लखनऊ अधिवेशन ये 1916 में हुआ था। और इसी अधिवेशन में क्या हुआ था कि 1907 में जो सूरत स्प्लिट हुआ था ना, सूरत में कांग्रेस दो भागों में विभाजित हुई थी, तो वो वापस से रीयूनाइट हो गए थे दोनों ग्रुप्स, that was moderates और एक्सट्रीमिस्ट, ठीक है, रीयूनाइट हुए थे। और साथ ही में मुस्लिम लीग और कांग्रेस, इन दोनों के बीच भी समझौता देखने को मिला था, जिसे लखनऊ समझौते के नाम से जाना जाता है। ये समझौते के लिए जो इनिशिएट किया था या जो प्रयास किए गए थे, बाल गंगाधर तिलक के द्वारा किए गए थे। आगे पूछा है कि 1916 का जो लखनऊ अधिवेशन हुआ था इसके अध्यक्ष कौन थे? तो इसके अध्यक्ष थे अंबिका चरण मजूमदार। और ये मैं पहले ही बात कर चुकी हूँ कि कांग्रेस के जो दो ग्रुप्स थे वो रीयूनाइट हुए थे लखनऊ सेशन में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कांग्रेस का एकमात्र अधिवेशन था जिसकी अध्यक्षता महात्मा गांधी ने की थी? तो ये था बेलगांव अधिवेशन। कब हुआ था? 1924 में हुआ था, 1924 में। बेलगांव ये कर्नाटक में एक जगह है, ठीक है, और ये एकमात्र अधिवेशन था जब महात्मा गांधी प्रेसिडेंट बने थे। अब अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि इससे पहले या सबसे पहला ऐसा कौन सा सेशन था जिसमें महात्मा गांधी ने भाग लिया था, याद रखिए मैं प्रेसिडेंसी की बात नहीं कर रही हूँ, मैं बोल रही हूँ भाग कब लिया था उन्होंने, अटेंड कब किया था। तो पहली आ, हमें पता ही 1915 में भारत लौटे थे, लेकिन उससे पहले 1901 का जो अधिवेशन हुआ था, कलकत्ता अधिवेशन, उसमें गांधी जी ने पहली बार अटेंड किया था, उसमें भाग लिया था, क्योंकि उस समय गांधी जी भारत आए हुए थे, ठीक है, तो ये चीज़ याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, कांग्रेस के किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज या पूर्ण स्वतंत्रता का प्रस्ताव पारित किया गया? तो पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव ये लाहौर अधिवेशन में पारित किया गया था उन्नीस सौ उनतीस में। इसकी अध्यक्षता कौन कर रहा था? जवाहरलाल नेहरू, ठीक है, और पूर्ण स्वराज इसी अधिवेशन में कांग्रेस का गोल डिक्लेयर किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि इनमें से कौन सा सेशन है जिसमें महात्मा गांधी ने कहा था कि Gandhi may die but Gandhism will remain forever.
गांधी मर सकता है लेकिन गांधीवाद हमेशा जिंदा रहेगा। तो ये कराची सेशन जो 1931 का हुआ था उसमें गांधी जी के द्वारा ये स्टेटमेंट कही गई थी। अगला पूछा है गांधी सेशन 1931, इसमें मौलिक अधिकार प्रस्ताव का मसौदा किसने तैयार किया था? तो ये तैयार किया था जवाहरलाल नेहरू ने। और इस कराची अधिवेशन की अध्यक्षता कौन कर रहा था? सरदार वल्लभ भाई पटेल। सभी तीन गोलमेज सम्मेलन में किस भारतीय ने भाग लिया था? तो जब हम कांग्रेस की बात करते हैं तो कांग्रेस ने सिर्फ सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में ही भाग लिया था, पहली और तीसरी में नहीं लिया था, ठीक है। लेकिन दो व्यक्ति ऑप्शन में दो, जो दिए गए हैं वो ऐसे हैं जिन्होंने तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में भाग लिया था, वो हैं बी आर अंबेडकर और तेज बहादुर सप्रू। तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट है। और बाकी कांग्रेस की हम बात करें तो कांग्रेस की तरफ से गांधी जी और सरोजनी नायडू ये सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में गए थे, जो कि 1931 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि कांग्रेस का कौन सा सेशन था जिसमें सुभाष चंद्र बोस ने पट्टाभी सीतारमैया को कांग्रेस प्रेसिडेंट के इलेक्शन में हराया था? तो ये था त्रिपुरी सेशन 1939 का। इम्पॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि पट्टाभी सीतारमैया इन्हें गांधी जी सपोर्ट कर रहे थे और उसके बावजूद सुभाष चंद्र बोस ये इलेक्शन जीत गए। और आप ऑप्शन नंबर ए जो आप देख रहे हैं हरिपुरा सेशन 1938, इसकी अध्यक्षता भी सुभाष चंद्र बोस ने ही की थी। 39 वाला भी यही जीते थे, लेकिन क्योंकि इश्यूज़ क्रिएट हो रहे थे इसकी वजह से इन्होंने रिज़ाइन कर दिया था बाद में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन तीन बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष चुने गए हैं? तो ये हैं दादा भाई नौरोजी, ऑप्शन नंबर बी होगा। कौन कौन से अधिवेशन में? तो कलकत्ता अधिवेशन 1886, लाहौर का 1893 और कलकत्ता का 1906। अब पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष नहीं बने हैं? महात्मा गांधी हम देख ही चुके हैं 1924 का बेलगांव अधिवेशन, इन्होंने ही अध्यक्षता की थी। सुभाष चंद्र बोस ऑफ कोर्स ये अध्यक्ष रहे हैं 1938 में, 39 में भी यही जीते थे। गोपाल कृष्ण गोखले ये भी अध्यक्ष रह चुके हैं 1906 में। और जो डी ऑप्शन है बाल गंगाधर तिलक, ये कभी भी आईएनसी के अध्यक्ष नहीं बने हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन लगातार छः वर्षों तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष रहे? तो ये रहे थे अबुल कलाम आज़ाद। और रीज़न क्या था? तो आपने मॉडर्न हिस्ट्री में पढ़ा होगा 1937 में इलेक्शन स्टार्ट हो गए थे, कांग्रेस इलेक्शन की तैयारी में लग गई थी, फिर उसके बाद भारत छोड़ो आंदोलन शुरू हो गया था। तो इन्हीं सब इवेंट्स के चलते ना कई सालों तक कांग्रेस का कोई सेशन नहीं हुआ। तो जो लास्ट सेशन था उसी के प्रेसिडेंट उन सभी सालों में कांग्रेस के प्रेसिडेंट बने रहे, क्योंकि अगर हर साल इलेक्शन होगा, हर साल सेशन होगा, अधिवेशन होगा, तो इलेक्शन भी होगा प्रेसिडेंट के लिए और अलग-अलग प्रेसिडेंट चुने जाएंगे। पर क्योंकि कोई सेशन ही नहीं हुआ तो ऐसा भी नहीं हुआ, तो इसीलिए लास्ट जो प्रेसिडेंट थे वो थे अबुल कलाम आज़ाद। तो इन्हीं कारणों से लगातार छः वर्षों तक ये आईएनसी के अध्यक्ष रहे, ठीक है। लेकिन उस दौरान अधिवेशन नहीं हुए थे। और ये फैक्ट तो हम पहले ही देख चुके हैं कि ये यंगेस्ट पर्सन थे जो आईएनसी के प्रेसिडेंट बने। अब लास्ट क्वेश्चन है हमारा, स्वतंत्रता के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे जे बी कृपलानी। आज़ादी के समय ये आईएनसी के अध्यक्ष थे। अभी हमने क्वेश्चंस की तो बात कर ली है, अभी हम एक लिस्ट एक बार देख लेते हैं जितने भी इंपॉर्टेंट सेशन हैं, कौन प्रेसिडेंट थे, किस वर्ष हुआ और क्या एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है उस सेशन से रिलेटेड। तो सबसे पहले 1885 का पहला अधिवेशन बम्बई में हुआ था, डब्ल्यू सी बैनर्जी पहले अध्यक्ष थे और इसमें 72 रिप्रेजेंटेटिव्स ने भाग लिया था। दूसरा सेशन था 1886 का, कलकत्ता में हुआ था, दादा भाई नौरोजी ने भाग लिया था और दादा भाई नौरोजी तीन सेशंस में प्रेसिडेंट रह चुके हैं, 1886, 1893 और 1906। फिर है 1887 तीसरा अधिवेशन, बदरुद्दीन तैयबजी पहले मुस्लिम प्रेसिडेंट, मद्रास में सेशन हुआ था। फिर नेक्स्ट है चौथा अधिवेशन हुआ था 1888 में, इलाहाबाद में सेशन हुआ था, जॉर्ज यूले जो कि पहले ब्रिटिश प्रेसिडेंट थे, ये इन्होंने अध्यक्षता की थी कांग्रेस के सेशन की। आगे देखते हैं तो 1896, अब देखिए सीरियल वाइज हम नहीं कर रहे हैं सारे क्योंकि बहुत सारे सेशन हुए थे, तो इम्पॉर्टेंट ही कर रहे हैं जो याद रखने लायक हैं और जिनसे क्वेश्चन बन सकते हैं। तो 1896 का कलकत्ता अधिवेशन हुआ था, रहीमतुल्ला एम सयानी ने इसकी अध्यक्षता की थी और वंदे मातरम पहली बार इसी सेशन में गाया गया था। फिर 1905 का वाराणसी सेशन था, गोपाल कृष्ण गोखले ने अध्यक्षता की थी। पीछे मैंने शायद 1906 बोल दिया था तो उसको करेक्ट कर लीजिएगा। 1905 का जो अधिवेशन था वाराणसी का, जी के गोखले ने अध्यक्षता की थी और इस समय पार्टीशन ऑफ बंगाल कर्जन ने सामने रखा था। 1906 का अधिवेशन कलकत्ता में हुआ था, दादा भाई नौरोजी इसके अध्यक्ष थे और इस समय पहली बार स्वराज वर्ड यूज़ हुआ था। अब डिफरेंस समझिएगा, यहाँ पर पहली बार स्वराज वर्ड यूज़ हो रहा है, लेकिन उन्नीस सौ उनतीस का जो लाहौर सेशन था उसमें पहली बार पूर्ण स्वराज की पूर्ण स्वराज को लक्ष्य के रूप में सामने रखा गया था। ठीक है, तो दोनों डिफरेंस आप समझिएगा। 1907 का अधिवेशन सूरत, इसमें सूरत स्प्लिट हुआ था कांग्रेस के मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट के बीच और रास बिहारी बोस इसके अध्यक्ष थे। नेक्स्ट है 1911 का सेशन कलकत्ता में हुआ था, प्रेसिडेंट थे बी एन धर और जन गण मन पहली बार गाया गया था। 1916 का लखनऊ अधिवेशन, लखनऊ पैक्ट इसमें साइन किया गया था between Congress and Muslim League. Ambika Charan Majumdar इसके अध्यक्ष थे और इसी सेशन में यूनिटी हुई थी बिटवीन मॉडरेट्स एंड एक्सट्रीमिस्ट। फिर बात करते हैं 1917 का अधिवेशन कलकत्ता में हुआ था, प्रेसिडेंट थी एनी बेसेंट जो कि पहली वुमेन प्रेसिडेंट ऑफ आईएनसी थी। फिर 1920 में एक स्पेशल सेशन हुआ था कलकत्ता में। अभी हम स्पेशल सेशन की बात क्यों कर रहे हैं समझिएगा। तो कांग्रेस का जो सेशन होता था दिसंबर में होता था, साल के एंड में, ठीक है।
ये 1920 का जो स्पेशल सेशन हुआ था ये दिसंबर से पहले ही हुआ था। और रीज़न क्या था, 1919 में एक घटना घटी थी और वो क्या थी, जलियांवाला बाग हत्याकांड। और ये घटना कब हुई थी, अप्रैल में हुई थी, राइट, 13 अप्रैल के दिन। तो और कांग्रेस का सेशन कब होता है, दिसंबर में, मैंने आपको बताया। तो ये घटना घटने के बाद कांग्रेस का ये सेशन हुआ, लेकिन कांग्रेस ने इसमें बहुत ज़्यादा कुछ स्टेप्स नहीं लिया। इस घटना की सिर्फ कड़े शब्दों में निंदा की, कड़ी निंदा की गई, ठीक है। और उसका रीज़न ये था क्योंकि इस दौरान ही एक कमेटी सेटअप कर दी गई थी, एक कमीशन बिठा दिया गया था इस पूरी घटना पर नज़र रखने के लिए और इसका एक तरह से जांच करने के लिए कमीशन बिठा दिया गया था। तो कांग्रेस को उम्मीदें थी कि वो कमीशन कुछ ऐसा पॉजिटिव लेकर आएगा जो भारतीयों के हक में होगा और जस्टिस होगा। तो इसीलिए 1919 दिसंबर में जो सेशन हुआ उसमें सिर्फ कड़ी निंदा की गई और कुछ स्टेप नहीं उठाया गया। लेकिन 1920 में जब वो कमीशन की रिपोर्ट आई तो उसमें कुछ भी संतोषजनक नहीं था और इसीलिए 1920 में स्पेशल सेशन रखा गया कलकत्ता में, ठीक है। और इसकी अध्यक्षता की थी लाला लाजपत राय ने और इसमें महात्मा गांधी ने नॉन कॉपरेशन रेजोल्यूशन मूव किया था, ये प्रस्ताव लेकर आए थे नॉन कॉपरेशन का, ठीक है। तो इसलिए ये स्पेशल सेशन रखा गया था। लेकिन 1920 का जो कांग्रेस का सेशन था, जैसा हर साल होता था दिसंबर में, वैसा हुआ नागपुर में। सी विजय राघवा, विजया राघवाचारी इसके अध्यक्ष थे और इसकी इम्पोर्टेंट चीज़ ये थी कि इसी साल मोहम्मद अली जिन्ना ने आईएनसी को लेफ्ट किया था, कांग्रेस को छोड़ दिया था। नेक्स्ट है 1924 का अधिवेशन, 40वां अधिवेशन था ये, बेलगांव कर्नाटक में हुआ था। महात्मा गांधी ने इसकी अध्यक्षता की थी और ये ओनली सेशन है जिसमें गांधी जी ने अध्यक्षता की थी। फिर है 1925 का कानपुर अधिवेशन, ये सरोजिनी नायडू ने इसकी अध्यक्षता की थी और पहली इंडियन वुमेन प्रेसिडेंट थी आईएनसी की। फिर है 1928 का कलकत्ता का अधिवेशन, मोतीलाल नेहरू इसके अध्यक्ष थे और इसी सेशन के दौरान इसी साल फॉर्मेशन हुआ था ऑल इंडिया यूथ कांग्रेस का। फिर नेक्स्ट हम बात करते हैं उन्नीस सौ उनतीस का लाहौर अधिवेशन, रावी नदी के किनारे हुआ था ये और जवाहरलाल नेहरू के द्वारा इसकी अध्यक्षता की गई थी और इसी अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का रेजोल्यूशन पास किया गया था। 1931 का कराची अधिवेशन, वल्लभ भाई पटेल ने अध्यक्षता की थी। इसी में जवाहरलाल नेहरू के द्वारा जो मसौदा तैयार किया गया था फंडामेंटल राइट्स का, वो रखा गया था सबके सामने। और इसी अधिवेशन में ये डिसाइड किया गया था कि सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में जो लंदन में आयोजित हुई थी उसमें गांधी जी रिप्रेजेंट करेंगे आईएनसी को और गांधी जी जाएंगे उसमें, ठीक है। फिर है 1937 का फैजपुर अधिवेशन, ये इसकी अध्यक्षता की थी जवाहरलाल नेहरू ने और ये पहला सेशन था जो कि गांव में आयोजित किया गया था। ठीक है, अब ये हम आ गए लास्ट स्लाइड पर। तो 1938 का हरिपुरा अधिवेशन था, सुभाष चंद्र बोस ने इसकी अध्यक्षता की थी और इस सेशन के दौरान ही नेशनल प्लानिंग कमेटी सेटअप की गई थी अंडर जवाहरलाल नेहरू। फिर 1939 का अधिवेशन, ये त्रिपुरी अधिवेशन था, सुभाष चंद्र बोस चुने गए थे, लेकिन इन्होंने रिज़ाइन कर दिया था, तो इनके बाद राजेंद्र प्रसाद ने अध्यक्षता की थी। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं राजेंद्र प्रसाद, इन्होंने इन्हें अपॉइंट किया गया था बाद में सुभाष चंद्र बोस के रिज़ाइन करने के बाद। फिर है 1946 का आज़ादी से बिल्कुल पहले जो सेशन हुआ था, जे बी कृपलानी अध्यक्ष थे, मेरठ में हुआ था ये सेशन और ये लास्ट सेशन था बिफोर इंडिपेंडेंस, और इंडिपेंडेंस के टाइम पर भी जे बी कृपलानी ही आईएनसी के प्रेसिडेंट थे। तो it was all about the important sessions of Congress. I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए यूज़फुल होगी। Thank you so much for watching it. जय हिंद।